सीईटी पर जीत पक्की, बहुत कम रही है उपस्थिति, बहुत बड़ी खुशखबरी, कट ऑफ में आएगी भारी गिरावट। नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल और सीईटी परीक्षा 2023 जो आज दो पारी में आयोजित की गई, उसमें बहुत ही कम उपस्थिति रही है और कट ऑफ है वो बहुत कम जाने वाली है। पेपर का लेवल कैसा रहा उसके बारे में बात करेंगे और कितनी उपस्थिति कौन से ज़िले में रही जो 10 ज़िलों में एग्जाम हुआ था, सारी बात इस वीडियो में करने वाले हैं। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। तो चलिए देखते हैं फ़र्स्ट शिफ्ट का जो पेपर हुआ था आपका 7 जनवरी 2023 यानी आज सुबह सीईटी ग्रेजुएशन 2022 का जो 9 से 12 बजे तक तीन घंटे 10 ज़िलों में इसका सेंटर था, 10 ज़िलों में आयोजित किया गया। कुल जो फॉर्म इसमें भरे गए थे और जो पहली पारी में सेंटर दिया गया था वो था दो लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ पंद्रह जो अभ्यर्थियों का, उसमें से एक लाख संतानवे हज़ार दो सौ सतहत्तर अभ्यर्थी उपस्थित रहे और चौरासी हज़ार छः सौ अठहत्तर यानी बड़ी संख्या में विद्यार्थी अनुपस्थित रहे। टोटल दो लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ पंद्रह थे, तो सिक्सटी नाइन परसेंटेज उपस्थिति रही है। कितनी भाई? Sixty nine point nine eight यानी सेवेंटी परसेंटेज आज की उपस्थिति रही है। यानी सौ में से सत्तर जने ही परीक्षा में बैठे हैं, तीस परसेंटेज लोग पहले ही बाहर हो गए। तो कट ऑफ में बहुत बड़ा अंतर पैदा करेगा कि तीन में से दो स्टूडेंट ही बैठे हैं, एक स्टूडेंट तो पहले ही बाहर हो गया है। प्रत्येक ज़िले का आप देख सकते हैं, अजमेर में सिक्सटी फाइव परसेंटेज, अलवर में सेवेंटी परसेंटेज, भरतपुर में सेवेंटी परसेंटेज, भीलवाड़ा में सेवेंटी वन परसेंटेज, बीकानेर में सिक्सटी सिक्स परसेंटेज, जयपुर में सिक्सटी नाइन परसेंटेज, जोधपुर में सिक्सटी नाइन परसेंटेज, कोटा में सिक्सटी सेवन परसेंटेज, श्री गंगानगर में सिक्सटी सेवन यानी सिक्सटी एट और उदयपुर में सर्वाधिक सेवेंटी एट परसेंटेज अभ्यर्थी ने भाग लिया। तो ये थे आज का फर्स्ट पारी का आंकड़ा, यानी सेवेंटी परसेंटेज स्टूडेंट्स ने ही भाग लिया है, तीस परसेंटेज ने एग्जाम ही नहीं दिया। सेकंड पारी का देख लेते हैं। ये परीक्षा ढाई बजे से साढ़े पाँच बजे तक तीन घंटे की ये भी आयोजित की गई थी। इसमें भी दो लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ पंद्रह जनों को सेंटर दिया गया था दस जिलों में, जिसमें दो लाख नौ हज़ार तीन सौ चौदह अभ्यर्थी शामिल हुए, बहत्तर हज़ार छः सौ एक अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे। इसका उपस्थिति परसेंटेज है वो सेवेंटी फोर परसेंट रहा है। अब पहली पारी में सेवेंटी परसेंटेज और दूसरे में सेवेंटी फोर रहने का कारण क्या आप समझ सकते हैं, क्योंकि सुबह बहुत जल्दी आठ बजे से पहले सेंटर पर पहुंचना था और कई अभ्यर्थी साधनों की कमी की वजह से अन्य किसी वजह से एग्जाम सेंटर पर समय पर नहीं पहुंच पाए, तो उन्हें एग्जाम नहीं देने दिया गया। आठ बजे के बाद बिल्कुल ही प्रवेश नहीं दिया गया था। तो अब जो आठ जनवरी को जो फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, उन सभी अभ्यर्थियों से निवेदन है कि जल्दी से समय पर अपने केंद्र पर पहुंचें, नहीं तो आपको एग्ज़ाम से पहले ही बाहर किया जा सकता है। तो ये उपस्थिति थी। इसमें भी आप देख रहे हैं अजमेर की 69 है, अलवर की 76, भरतपुर की 75, भीलवाड़ा की 77, बीकानेर की 68, जयपुर की 73, जोधपुर की 73, कोटा की 74, श्री गंगानगर की 72 और उदयपुर की 82, यानी उदयपुर उपस्थिति में सबसे आगे है। ठीक है, तो ये उपस्थिति रही है आज की दोनों पारियों की। कल की कैसी रहती वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा हमारे चैनल पर इसकी जो आंसर की है वो भी सुबह अपलोड की जाएगी, तो वो भी आप ज़रूर देख लें। और आपके कितने नंबर बत रहे बना रहे बत रहे हैं, कितने नंबर बन रहे हैं वो कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे कि आपको अनुमानित कट ऑफ है वो बताई जा सके। चारों पेपर होने के बाद में आपको अनुमानित कट ऑफ बता दी जाएगी कि कितनी रहने वाली है। इस पर आधारित कुल तेरह एग्जाम है वो 2023 में आयोजित किए जाएंगे। तो सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर अपने साथियों के साथ जरूर करें और समय पर एग्जाम देने, कल का किसी के एग्जाम में पहुँचें। धन्यवाद।